नमस्कार, आप देख रहे हैं next9sports और स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ अभिलाष। team india को दो विश्व कप जितवाने वाले युवराज सिंह की चर्चा आज की जानी चाहिए। दरअसल आज ही अपडेट आई है, डीवाई पाटिल क्रिकेट टूर्नामेंट के मैच में युवराज सिंह ने 80 रन ठोके हैं महज तिरपन गेंदों में, जिसमें तीन छक्के और चार चौके शामिल थे। बड़ी बात यह है कि जिस तरह से virat kohli की सेना विश्व कप की ओर अग्रसर हो रही है, वहीं युवराज सिंह को लेकर भी फैंस ये चाहते हैं कि वो विश्व कप 2019 में अपना जो टिकट है वो कंफर्म करें। हालांकि चांसेस बहुत रेयर हैं, बहुत कम परसेंटेज में है, लेकिन युवराज के पास मौका है और अगर इस मौके को युवराज भुना लेंगे तो वो रन बना देंगे। संजीवनी बूटी का काम आईपीएल ने भी किया, संजीवनी बूटी का काम मुंबई इंडियंस ने भी किया है, उन्हें मौका दे दिया है, बेस प्राइस पर उनको खरीद लिया गया है। लेकिन अब क्या युवराज को world cup का टिकट मिलेगा, इसी खास प्रोग्राम में हम बात करेंगे। युवराज की टीम में आने के सिनेरियोज क्या हो सकते हैं ये भी हम आपको बताएंगे, प्लस यहां पर क्या team india को युवराज जैसे खिलाड़ी की जरूरत है ये भी आपको बताएंगे। अगर चयन प्रक्रिया के हिसाब से देखा जाए तो युवराज सिंह और सुरेश रैना जैसे खिलाड़ी दूर-दूर तक चयन प्रक्रिया की सोच में नहीं है, क्योंकि अगर होते तो ये इंडिया ए के लिए खेल रहे होते। इनको इंडिया ए के लिए नहीं खिलाया जा रहा और कई खिलाड़ी ऐसे हैं जो इंडिया ए में अभी खेल रहे हैं जिनका प्रदर्शन रणजी ट्रॉफी में बिल्कुल खराब था और या जिन्होंने डोमेस्टिक में बहुत अच्छा नहीं किया। ऐसे में इन खिलाड़ियों को पहली बात तो नज़रअंदाज किया गया और दूसरी बात ये दूर दूर तक world cup की सोच में भी नहीं है। अभी जो world cup की टीम जो बिल्ट होनी है, भारत की टीम लगभग लगभग फाइनलाइज हो चुकी है। गेंदबाजी में तो खैर अब कुछ नहीं किया जा सकता, ऑलमोस्ट भारत की गेंदबाजी शायद मौजूदा समय में दुनिया की सबसे बेस्ट गेंदबाजी भारत के पास है। भारत के पास दो अच्छे रिस्ट स्पिनर है, तीन बेहतरीन पेसर हैं, बुमराह भी है नहीं तो न्यूजीलैंड का ये हाल हुआ है। अगर बुमराह होते तो न्यूजीलैंड को कहाँ छोड़ते, ये ये भी सोचने की बात है। लेकिन अगर बल्लेबाजी की बात की जाए तो मुझे लगता है कि भारत के का जो मिडिल ऑर्डर है अभी भी उतना मजबूत नहीं है। अगर आपको पुराने चावलों पर ही दाव लगाना है, अंबाती रायडू जैसे खिलाड़ियों पर ही दाव लगाना है, तो रैना और युवराज को भी मौका मिलना चाहिए, और स्पेशली युवराज को, क्योंकि देखिए जो खिलाड़ी आपको दो world cup जितवा चुका है, जिसका आईसीसी में टूर्नामेंट्स में ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा रहा है, ऐसे में उस खिलाड़ी को अगर आप मैचेस देंगे या मौका देते, आहिस्ता आहिस्ता उनका कॉन्फिडेंस वापस आता और वो टीम में अपनी जगह को सुनिश्चित कर लेते, आपको शायद मैच भी जिता कर दे सकते थे। युवराज सिंह चैंपियंस ट्रॉफी आखिरी खेले थे भारत के लिए आ, साल 2017 में, उसके बाद यो टेस्ट में फेल हुए, फिर उनको टीम में नहीं लाया गया, प्रदर्शन भी डोमेस्टिक क्रिकेट में अच्छा नहीं था। लेकिन अब कहीं ना कहीं आपको अपने पुराने घोड़ों पर भी दाव लगाना पड़ेगा। अंबाती रायडू का हमने देखा है बहुत अच्छी फॉर्म नहीं रही है, ना ही ऑस्ट्रेलिया में ना ही न्यूजीलैंड में। अब भारत के दो ही तीन विकेट गिरते हैं तो इन लोगों की बल्लेबाजी टेस्ट नहीं होती, लेकिन जहां टेस्ट होती है वहां पर ये जो है बेहतर प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं। तो ये सोचने का विषय है कि क्या युवराज सिंह को मौका दिया जाना चाहिए या फिर मौका नहीं दिया जाना चाहिए? अगर देखा जाए तो युवराज का प्रदर्शन अगर बहुत एक्स्ट्रॉर्डिनरी हुआ मुंबई इंडियंस में तो शा, शायद वो भी हम कह सकते हैं कि बहुत लेस परसेंटेज में चांसेस हैं कि युवराज को world cup का टिकट मिलेगा। जिस तरह से अंबाती रायडू ने पिछले साल परफॉर्म किया है साल 2018 में, तो हम उम्मीद करते हैं कि युवराज सिंह कुछ ऐसी प्रदर्शन करेंगे या फिर ऐसा परफॉर्मेंस देंगे तो शायद युवराज सिंह को टीम में मौका दिया जा सकता है। लेकिन अगर भारतीय टीम के दृष्टिकोण से देखा जाए तो कुछ खिलाड़ियों की जगह तो वाकई में नहीं बनती। अंबाती रायडू बाहर का बैट्समैन उनका सही नहीं है। कुछ खिलाड़ी होते हैं जो बाहर अच्छी गेंदबाजी, अच्छी बल्लेबाजी कर सकते हैं, जैसे मोहम्मद शमी आपको भारत से बाहर बेहतर मैच विनर साबित हो रहे हैं, लेकिन भारत के अंदर उनकी गेंदबाजी उतनी अच्छी नहीं होती है। सेम गोज फॉर यहाँ पर अंबाती रायडू। अंबाती रायडू का भी यही हाल है। अंबाती रायडू भारत में तो रन बना रहे हैं, सब कॉन्टिनेंट से मिलती जुलती पिचेस पर रन बना रहे हैं, लेकिन आपको ऑस्ट्रेलिया में, में तो रन हुए नहीं उनके। उसके बाद न्यूजीलैंड दौरे पर भी कुछ बहुत खास नहीं कर पाए हैं वो। तो एज ऑफ now अगर देखा जाए तो युवराज के चांसेस हैं। शायद ऋषभ पंत को भी टीम में मौका दिया जा सकता है, क्योंकि भारत को अब एक पिंच हिटर की ज़रूरत है जो तेज़ खेल सके, जो लंबी लंबी हिटें मार सके, और शायद युवराज सिंह सोच में आ सकते हैं, लेकिन उनको अब आईपीएल में बेहतर करना पड़ेगा। हालांकि उससे पहले वो DY Patil T twenty cricket tournament खेल रहे हैं और पहले ही मैच में उन्होंने जिस तरह से अस्सी रन ठोके हैं तो उनका भी कॉन्फिडेंस वापस आया होगा। उनको भी बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्रदर्शन करना पड़ेगा, क्योंकि अगर प्रदर्शन नहीं करेंगे तो उनके लिए दिक्कतों का सामना उनको करना पड़ सकता है। फिलहाल अगर देखा जाए तो virat kohli के सोच में भी दिख नहीं रहे हैं, क्योंकि उन्होंने ये बयान दिया है विराट ने भी कि ऑलमोस्ट हम अपनी world cup की टीम जो है फाइनलाइज कर चुके हैं, कुछ दो चार नाम जो इधर उधर होंगे अगर इंजरीज की वजह से तो फिर हम बाकी खिलाड़ियों को मौका देंगे, वरना अब हमारी टीम लगभग लगभग तैयार हो चुकी है। तो क्या अंबाती रायडू, केदार जाधव, दिनेश कार्तिक, महेंद्र सिंह धोनी ये मिडल ऑर्डर होगा, या फिर ऋषभ पंत को भी टीम में मौका मिलेगा, या फिर युवराज सिंह को भी टीम में मौका दिया जा सकता है? देखिए फैंस का तो यही कहना है कि Yuvi will surely make a comeback in ICC world cup 2019, लेकिन यहाँ पर युवराज को भी अब प्रदर्शन करना पड़ेगा। आप अपने रणजी ट्रॉफी के ज़्यादा मैचेस नहीं खेले, बहुत अच्छा नहीं था प्रदर्शन, हालांकि गेंद से उन्होंने कुछ कमाल दिखाया। विजय हजारे ट्रॉफी में जहाँ पर उनका प्रदर्शन था, जो एक एवरेज हम मान सकते हैं, बहुत खराब भी नहीं लेकिन बहुत अच्छा भी नहीं, तो वहां से उनको देवधर ट्रॉफी में क्यों नहीं खिलाया गया, ये भी एक सवाल का एक सवाल उठ उठता है। और उसके बाद युवराज ने रणजी ट्रॉफी के मैचेस क्यों नहीं खेले, ये भी सवाल उठता है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको दर्शाती हैं कि bcci की सोच क्या है, सिलेक्टर्स की सोच क्या है, टीम मैनेजमेंट की सोच क्या है, क्योंकि रवि शास्त्री, virat kohli ये बात कंफर्म कर चुके हैं कि युवराज को या फिर बाकी खिलाड़ियों को अब वो देखेंगे नहीं, अब उनके पास जो खिलाड़ी हैं बीस बाईस खिलाड़ी उनके बंच में। हालांकि राहत भरी खबर युवराज के लिए यह है कि जो सुपर थर्टी का जो सिलेक्शन होता है, पता नहीं इस बार ये करेंगे या नहीं करेंगे bcci वाले, लेकिन अगर सुपर थर्टी का सिलेक्शन होता है तो वहाँ पर युवराज को जगह मिल सकती है। लेकिन जब इंडिया ए टीम में उनका नाम नहीं है तो that means कि सुपर तीस की भी सोच में नहीं है। तो युवराज को सुपर तीस की सोच में आना है और फिर पंद्रह में हो सकता है आपको टिकट मिल जाए, क्योंकि अगर प्रदर्शन करेंगे, युवराज को भी पता है कि अगर उनको 2019 विश्व कप में वापसी करनी है तो उनको प्रदर्शन करना पड़ेगा और शायद ऐसे खिलाड़ियों को मालूम होता है कि टीम में वापस आने के लिए करना क्या है। जब पिछली बार वो आए थे तो अच्छा प्रदर्शन करके आए थे, भारतीय टीम में उनको मौका भी मिला था, लंबी हिटें मारी थी उन्होंने और भारत को फाइनल तक लेके गए थे। और लेकिन फाइनल के बाद से उन्होंने एक भी मैच, यानी कि 15 जून के बाद से उन्होंने कोई मैच नहीं खेला है भारत के लिए 2017 से। तो अब दो साल होने को आ रहे हैं ऑलमोस्ट, क्या world cup में युवराज को जगह मिलेगी? क्योंकि फैंस का तो यही कहना है, मुंबई इंडियंस का काफ़ी सपोर्ट है। इस बार युवराज के लिए राहत भरी खबर यह है कि युवराज मिडिल ऑर्डर में खेलेंगे क्योंकि रोहित इस बार ओपन करेंगे। तो नंबर तीन, नंबर चार युवराज के पास मौका होगा लंबे रन्स बनाने का। और अगर यहाँ पर yuvraj singh का बल्ला बोल गया या yuvraj singh चल पड़े तो फिर सामने वाली टीम की शामत है। अगर नहीं बल्ला बोला, जो उनका खामोश है, हमने पिछले सीजन में किंग्स इलेवन पंजाब के लिए भी देखा या बाकी जगह भी देखा, अगर नहीं चला बल्ला तो फिर युवराज को शायद कोई भी इनकार नहीं कर सकता। लेकिन अभी जिस हिसाब से उन्होंने पहले मैच में जो पारी खेली है D Y Patil tournament, T twenty tournament 2019 के, उस हिसाब से तो लगता है कि युवराज का कॉन्फिडेंस आहिस्ता आहिस्ता वापस आ रहा है। बताया जा रहा है कि yuvraj singh ने अपनी फिटनेस पर भी काफ़ी काम किया है, यो-यो टेस्ट भी वो क्लियर कर चुके हैं। लेकिन अब उनको सिर्फ और सिर्फ जो मानक मेन जो बैटल था वो उन्होंने क्लियर कर दिया है। अब उनका सिर्फ और सिर्फ प्रदर्शन एक ऐसा माध्यम है जहां से उनको world cup 2019 का टिकट मिल सकता है। लेकिन क्या उस टिकट के लिए yuvraj singh को जद्दोजहद नहीं करनी पड़ेगी? बिल्कुल करनी पड़ेगी, क्योंकि अब तक आपने रणजी में रन नहीं किए या फिर विजय हजारे ट्रॉफी में आपका एवरेज प्रदर्शन रहा। प्रदर्शन ही एक ऐसा माध्यम है जो आपको आगे लेकर आता है। शुभमन गिल को टिकट ही इसी वजह से मिला वनडे टीम में, क्योंकि वो लगातार रणजी में हजार रन बनाकर बैठे थे। टाइम ज़रूर जा चुका है, लेकिन टैलेंट इस खिलाड़ी में बहुत है। दो विश्व कप जितवा चुके हैं। साल 2007 का टी ट्वेंटी विश्व कप तो एक यादगार हम विश्व कप मानते हैं। 2011 विश्व कप में युवराज कैंसर होने के बावजूद ज़िंदगी की जंग वो लड़े, उसके बाद वो वापस आए, उन्होंने भारतीय टीम में जगह की, ड्रॉप होते रहे। क्योंकि yuvraj singh का, का करियर अगर ग्राफ आप उठाएं तो जब से इन्होंने डेब्यू किया है तब से इनका करियर ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहा है। जब वापस आए हैं तो रन्स किए हैं, नहीं आए हैं तो फिर नहीं हुए, फिर टीम से ड्रॉप भी कर दिए गए हैं। तो यहाँ पर फिलहाल 2019 विश्व कप की टीम की बात की जाए तो युवराज के लिए सबसे पहली सीढ़ी आईपीएल है। ये 14 मैच युवराज के डिसाइड कर देंगे कि वो world cup के लिए जा सकते हैं या नहीं। इन 14 मैचेस में शुरुआती सात, जो पहला बंच होगा सुपर थर्टी डिसाइड होने से पहले, ये पहले सात मैचेस में युवराज को परफॉर्म करना है। और अगर ये सात मैचेस में उनका बल्ला गरज गया तो फिर युवराज को ये बात तो तय है कि वो कंसिस्टेंट परफॉर्मर हैं, रन बना सकते हैं, लंबे रन बना सकते हैं। ऐसे में उनके पास भी मौका होगा बेहतर से बेहतर प्रदर्शन करने का। लेकिन अगर देखा जाए टीम के लिहाज से तो अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत उनको है नहीं बल्लेबाजों की। अगर हैं तो उनसे ऊपर मनीष पांडे हैं, श्रेयस अय्यर हैं, इन खिलाड़ियों को भी मौका दिया जा सकता है।
फिलहाल हम भी यही उम्मीद करते हैं कि युवराज सिंह को मौका मिले। फैंस ने भी काफ़ी सारा सोशल मीडिया पर ट्वीट किया है कि युवराज सिंह को टीम में होना चाहिए एज एन ऑलराउंडर। तो लेकिन अगर युवराज सिंह ऑलराउंडर के तौर पर अगर आते भी हैं टीम में तो फिर आप रविंद्र जडेजा या हार्दिक पांड्या में से आपको किसी खिलाड़ी को बाहर करना पड़ेगा। यहाँ पर सोचा ये जाना चाहिए कि युवराज सिर्फ और सिर्फ बेहतर प्रदर्शन करें, एज अ बैट्समैन उनको टीम में लाया जाए, क्योंकि फिर वो पार्ट टाइम आपका निकाल देंगे। फिर क्या केदार जाधव जाएंगे world cup, ये भी सोचने का विषय है, क्योंकि केदार जाधव का भी परफॉर्मेंस बहुत ख़राब नहीं रहा है पिछले एक डेढ़ साल में। हालांकि इंजरीज का, का मसला रहा है उनके साथ, लेकिन अगर वो वापस आते हैं, प्रदर्शन करते हैं, तो फिर उनको टीम में मौका दिया जा सकता है। तो देखना होगा कि युवराज सिंह क्या यहाँ पर जो पहले मैच में उन्होंने पारी खेली है D Y Patil T twenty tournament में, तो वो पारी को क्या कंटिन्यू आगे भी कर पाएंगे। फिलहाल इस खास अपडेट में इतना ही। आप अपनी राय भी हमें ज़रूर भेजें, हमें दे दीजिए इजाज़त, और हाँ, हमारे चैनल next9sports को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।